हेलो एवरीवन तो आज हम बताएँगे कि बिना दलिया वाली तहरी किस तरीके से बनाते हैं। तो इसके लिए हम एक चम्मच जीरा ले लेंगे, मिर्च ले लेंगे, लहसुन की कलियाँ, एक गाजर मैंने आधे कट किए हैं, मिर्च, धनिया पत्ती, सोया पत्ती, सारी पत्तियाँ और ये जो है मटर भी ले लिया है, नया वाला चावल लिया है। तो उसके लिए पहले क्या करेंगे कि कुकर को गैस पे चढ़ाएँगे और गैस पे हल्का सा जब गर्म हो जाए तो उसमें तेल ऐड करेंगे। तेल अपने अनुसार आप ले सकते हैं। उसके बाद एक चम्मच जीरा इसमें ऐड करेंगे। तो जीरा जब अच्छे से तड़क जाए तो उसके बाद लहसुन और मिर्च की कलियाँ इसमें ऐड कर देंगे। फिर उसके बाद प्याज ऐड करेंगे। प्याज मैंने दो प्याज ली थी तो आप चाहें तो कम भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा सा ब्राउन होने के बाद हम उसमें गोभी ऐड करेंगे। गोभी को छोटे छोटे स्लाइसेस में कट कर लिया है तो इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद इसे भी थोड़ा सा चलाते हुए जब भून लेंगे तो भुनने के बाद हम इसमें गाजर ऐड करेंगे। गाजर हमने जो कट किया था वो भी हल्का सा फ्लेवर जब आएगा अच्छा सा तो ये गाजर इस पर ऐड करके थोड़ा सा ही भुनना है। भुनने के बाद धीरे धीरे करके सारी चीज़ें इसमें ऐड कर देनी है और अच्छे से चलाते हुए हमें भुन लेना है। तो ये वाली तहरी बच्चे बहुत पसंद करते हैं, तो I hope ये तहरी आप बनाएं, आपके बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे। आप बेबी फूड को भी, बेबी बच्चों जो छोटे सबसे होते हैं, दो साल चार साल चार साल के बच्चों को भी ये खिला सकते हैं। तो ये वाली तहरी बहुत ही तीखा मैंने कम किया है क्योंकि बच्चों को खानी थी तो ये तीखा कम बनाए, तो बच्चे तीखा कम पसंद करते हैं। तो उसके बाद हम नया चावल मैंने लिया है, गांव में नए चावल जब होते हैं तो वो अगर बर्तन में ऐड करो तो वो बहुत तेज़ी से पकड़ते हैं। तो उसका, उसके लिए क्या करना है कि चलाने का प्रोसेस आपको तय जारी रखना होगा क्योंकि ये नीचे से पकड़ने लगेंगे। तो सारी चीज़ें इसके बाद मटर ऐड कर देंगे। मटर ऐड करने के बाद जो धनिया पत्ती और टमाटर है ये भी इसमें ऐड कर देंगे। बिल्कुल भी इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ें ऐड करने के बाद बस चलाते हुए दो सेकंड के लिए भूनना है। जब दो मिनट हो जाए तो उसके बाद इस तरीके से देखिए चलाए, इसका कलर भी कितना यम्मी आता है। सारी चीज़ें मिक्स करके बनाओ तो ये बहुत ही हेल्दी और परफेक्ट नाश्ते बनते हैं। तो इस तरीके से आप चलाते हुए अच्छे से पका लें। पकाने के बाद थोड़ी सी हल्दी पाउडर, आधे चम्मच हल्दी पाउडर इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने आधी चम्मच गरम मसाले ऐड किए हैं, आधी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किए, बस इतना ही, और नमक अपने स्वाद अनुसार। तो इतना ही हमें ऐड करना है, बाकी कुछ भी नहीं ऐड करना है। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आप अगर झटपट से शनिवार के दिन हर किसी के घर में तहरी या फिर खिचड़ी को बनाई जाती है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कुकर में अगर हम बना रहे हैं तो बिना ढक्कन के कुकर में अगर बना रहे हैं तो इसके लिए हमें चार गिलास पानी को यूज करना है, क्योंकि एक कटोरी चावल में चार गिलास पानी ऐड करेंगे तो ये बहुत ही परफेक्ट बनते हैं। तो आप देखेंगे कि इस तरीके से जब मैं चलाते हुए इसे पकाऊंगी तो ये थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होता चला जाएगा। जब ये अच्छे से नीचे वाला या फिर सारे चीज़ें पकने लगेंगी तो ये गाढ़े होते चले जाएंगे। तो अभी देखिए अभी कम है, तो इस तरीके से हमें चलाते ही हुए पकाना है। तो ये बिल्कुल भी पकना शुरू हो गया और गाढ़ा भी होना शुरू हो गया है। तो इस तरीके से चलाएंगे तो हमारे नए वाले चावल जो है ना अच्छे से घुल के एकदम मस्त फ़र्स्ट क्लास बनते हैं। तो इस तरीके से चलाते हुए ही आप पकाएं। अगर आपको पानी कम लगे तो आप बाद में चार गिलास के बाद भी पीने वाली गिलास जो होती है उसी गिलास से इसमें पानी ऐड करना है। तो ये तहरी हमारी बिल्कुल भी परफेक्ट बनेगी। अगर आपको लगे कि दाल हमारी बिल्कुल अभी नहीं पकी है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर दें और इस तरीके से ढक दें ताकि हमारी दाल भी अच्छे से पक जाए। तो देखिए ये बहुत ही अमेजिंग सी बनी थी तहरी, बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं। तो इस तरीके से बनाएं, आप अपने भी बच्चों को खिलाएं। तो ये हमारी तहरी बनके रेडी हो गई है। तो ये एक बर्तन में मैं निकालती हूँ प्लेट में। तो देखिए इसका फ्लेवर कितना यम्मी और टेस्टी आया था। जब इस तरीके से इस परिवार में आप बना के एक बार खिलाएंगे तो पूरे परिवार वाले इसे बहुत ही पसंद करेंगे। तो I hope मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हर वीडियो में आप लोगों के साथ नया कुछ लेके आऊं और शेयर कर सकूं। तो आप जब सब्सक्राइब करेंगे तभी तो हमारी रेसिपी सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी। तो रेसिपी देखने से पहले ये जान लीजिए कि मैं गांव से रिलेटेड हर रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो ये रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आती हो तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। ये बहुत ही परफेक्ट बनती है इस तरीके से बनाने पे। तो इसे बच्चे बच्चों को बहुत पसंद आती है इस तरीके की तहरी। तो आप भी बनाएं और इन्जॉय करें। अगली वीडियो में कुछ नया लेके फिर आती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।